प्यारे बच्चों नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे। तो प्यारे बच्चों, आपने ये वीडियो तो खोली थी potato देख के, आलू देख के, लेकिन यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है, ये कच्चा बादाम के सारे एक्टर्स और ये सारी ये जो लड़की है नौटंकी, सारे कच्चा बादाम के हैं। तो प्यारे बच्चों, यदि आपको इस कच्चा बादाम गाने से फुर्सत मिल गई हो तो चलिए कुछ पढ़ लेते हैं, सीख लेते हैं। तो आज हम सीखेंगे हॉट पोटैटोज, मतलब गरम आलू के बारे में सीखेंगे हम लोग। देखिए, Idiom and Phrases का कोई हाथ या पैर नहीं होता है, ठीक है। ये Idiom and Phrases मीन्स मुहावरे होते हैं, इसको हमें इस्तेमाल करना होता है यदि हम इंग्लिश को और बेहतर तरीके से बोलना चाहते हैं, इसमें खूबसूरती लाना चाहते हैं, then we have to use this idioms. अपने सेंटेंसेज में इस Idiom को हमें इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो प्यारे बच्चों चलिए स्टार्ट कर देते हैं। ये काचा बादाम हटा देता हूँ अब। अब हम चलते हैं Idiom and Phrases पे। So the first idiom and phrases में सबसे पहले अगर देखा जाए तो सबसे पहले क्या है, this is the part number 3। और अगर किसी ने आपको बोल दिया कि you are one hot potato, तो इसका क्या मतलब होता है? यदि आपको किसी को हो, किसी ने आपको हॉट potato बोल दिया तो इसका मतलब ये नहीं है कि भाई खुश होने की ज़रूरत है और जैसे कि you are looking hot today कहते हैं ना, तो इस तरीके से तो हमें लगता है कि हाँ भाई हमारी प्रशंसा हो रही है और हम खुश हो जाते हैं। But somebody is saying you are a hot potato, it means कुछ तो गड़बड़ है। तो इसका मतलब जानना जरूरी है। जो Idiom and Phrases होते हैं, अगर हम इसका हिंदी अनुवाद करें, ट्रांसलेशन करें तो कुछ मतलब और निकलता है, बट यदि हम इनको जानते हों तो इसका मतलब कुछ और होता है, क्योंकि ये कहावतें होती हैं, these are the idioms and phrases, तो उसका सटीक मतलब जानना जरूरी है। तो चलिए देख, देखते हैं एक्चुअल मीनिंग क्या होता है। और प्यारे बच्चों, सबसे पहले यदि आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ do subscribe it, इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर दीजिए, सो that कि you will get notification on time. आपको जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूंगा you will get the notification. ये सारी नोटिफिकेशन किस काम आएंगी आपको मालूम चल जाएगा कि हाँ भाई एक वीडियो अपलोड हो चुकी है। Now it's time to sit with register notebook और पेन। जब भी आपको समय मिले तो आप रजिस्टर पेन और नोटबुक के साथ बैठ जाइए, सो that कि आप चीज़ों को रिकॉर्ड कर पाएँ, चीज़ों को लिख पाएँ और उसकी प्रैक्टिस कर पाएँ। तो let's start, देखते हैं नंबर 1 क्या है। ये है कि मैंने हर एक चीज़ की Playlist बनाई हुई है। यदि आपको ग्रेड सिक्स टू टेन मैथ्स और इंग्लिश में कोई दिक्कत आती है then you can go to the playlists और वहाँ से आप देख सकते हैं, अपनी समस्याओं से निदान पा सकते हैं। सबसे पहले यदि आपको किसी ने हॉट potato बोला तो इसका मतलब ये होता है एक कठिन स्थिति। क्या होता है इसका मतलब? एक कठिन स्थिति। मैंने पहले भी बोला था कि आपको खुश होने की जरूरत नहीं है। When somebody is saying that you are a hot potato, you are looking hot, अच्छी बात है, चलो भाई हमारी प्रशंसा के कोई शब्द बोल रहा है तो हम खुश हो सकते हैं। लेकिन when somebody is saying that you are a hot potato, it means difficult स्थिति हम उनके लिए क्या है, एक डिफिकल्टी है, हम उनके लिए एक परेशानी का सबब है, तो वो हमसे पीछा छुड़ाना चाहते हैं। तो then इसका मतलब क्या होता है, a difficult situation that is risky to deal with. एक ऐसी सिचुएशन कि उस सिचुएशन से हमें पार पाना मुश्किल होता है। For example, discussion on politics could be a hot potato. कि यदि हम पॉलिटिक्स पर डिस्कस कर रहे हैं then it could be a hot potato. और you can say dispute in our, uh, dispute on Hindus and Muslims in our country is a hot potato. हमारे भारत देश में क्या है, बस हिंदू और मुस्लिम के नाम पे लड़ाते हैं, तो it's a matter of hot potato, it's a hot potato. आगे बात समझ में इसका इस्तेमाल करना आ गया कि कहाँ पे करना है। आप खुद से भी सेंटेंसेस बना के कमेंट बॉक्स में मुझे लिख के बता सकते हैं कि सर हमने ये समझा है, क्या हम इसको इस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, तो मुझे ज़्यादा अच्छा लगेगा। क्योंकि आप वीडियो देख रहे हैं, आपका दिमाग भी तो काम करना चाहिए कि हाँ भाई मैं अलग सेंटेंस बना रहा हूँ। Then the next one is couch potato. Couch potato का मतलब क्या होता है? देखिए, जैसे कि कोई ज़्यादा ही शौकीन होता है टीवी देखने का, दिन भर सोफे पे लेटा रहेगा, टीवी देखता रहेगा, बिस्तर पे लेटा रहेगा, टीवी देखता रहेगा, तो उसका अधिकांश समय, अधिक से अधिक समय कहाँ पे बीतता है? टीवी देखने में। फॉर एग्जाम्पल ये देखो, आलू साहब बैठे हुए हैं सोफे पे और आराम से नींद भी, मतलब he is so relaxed, he is so calm, कुछ भी इसके पास काम नहीं है, बस टीवी देखना है। A physically inactive person who spend his most of the time in watching TV, they are so inactive that they never take participate in any physical activity. किसी भी फिजिकल एक्टिविटी में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। They will not do any exercise और they will not do any, uh, activity which is related to, uh, physical movement. मतलब फिजिकल मूवमेंट से रिलेटेड कोई भी एक्टिविटीज होगा वो उनको पसंद नहीं है। They will just lie on the bed और सोफा और आराम से सारे समय क्या देखेंगे, they will keep watching TV. Example देख लीजिए, during lockdown most of the people spent their time in watching TV and mobile phones. क्या करते थे लोग? टीवी देखते थे, मोबाइल फोन्स देखते थे, आराम से बैठे बैठे लेटे लेटे। और इस आदत ने लोगों को क्या कर दिया है, it has turn please It has turn into it has turn them into a couch potato. Please have, ये गलत लिख गया है, it has turn in, it has turn the people into couch couch potato. आगे बात समझ में? तो प्यारे बच्चों, काउच potato का मतलब ही यही होता है कि मतलब बिल्कुल ही शारीरिक रूप से कोई काम ना करे और आराम से बैठा बैठा टीवी देखता रहे। अगर आपके घर में कोई टीवी देखता रहता हो और खा बस खाता रहता हो और टीवी देखता रहता हो, then you can call him a couch potato, that you are a couch potato. The person who spends most of the time in watching TV, तो उसको आप क्या कहेंगे, that he is a couch potato. और एक क्या था, hot potato means it is a difficult situation, उस सिचुएशन से हर लोग निजात पाना चाहेंगे। तो और भी अपने पास हैं potato से related idioms and phrases, I will tell you in next video. Till then इन दो आलूओं की बात करते रहिए, एक है couch potato and the second one is hot potato. तो प्यारे बच्चों, मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आ रही है। If you like this video please do share it, do like it and write down in the comment box with your with your own sentences. तो मुझे मालूम चलेगा कि हाँ भाई आप सीख गए हैं। टिल देन टेक केयर, खुश रहिए, गुड बाय।